राज्य में अब बिहार बिहार राज्य में अभी भी मानसून का जो सामान्य बारिश होना चाहिए उसमें भी अभी 30 प्रतिशत तक की कमी है, यानी कि 30 प्रतिशत अभी भी कम बारिश हुई है। सितंबर का महीना है और इस सितंबर के महीने में जहां धान के पौधे विकास करते हैं और एक अच्छे खासी स्थिति में आ जाते हैं, वहीं जिन इलाकों में, जिन ज़िलों में अच्छी बारिश नहीं हुई है, वहां आज भी धान के पौधों का विकास सही ढंग से नहीं हो पा रहा है। आखिर इस बारिश ने कितना किसा, किसानों पे सितम ढा रहा है और ये सितंबर का महीना कितना उनके लिए मुसीबत बन के आ रहा है, इसी को जानने और समझने के लिए हम पहुंच गए हैं पटना ज़िले के नौबतपुर प्रखंड अंतर्गत आने वाले चेचौल गांव में। और पहले किसानों से हम बात करेंगे, लेकिन उन किसानों से बात करने से पहले थोड़ी सी खेत की ज़मीनी हकीकत दिखा दें। तो ये धान का पौधा है और ये देखिए खेतों में दरारें पड़ी हुई हैं।
दिखाओ नीचे।
आप ये सोचिए कि ये सितंबर का महीना है और इस सितंबर के महीने में जहाँ खेतों में लोग पैदल भी सही ढंग से नहीं चल पाते हैं क्योंकि पूरे खेतों में पानी होता है, लेकिन इस खेत में हम आपको दिखा दें तो हम जूता पहने हुए हैं और जूता पहन के हम चल रहे हैं और बहुत ही आराम से चल रहे हैं। ये पूरे इलाके का करीब करीब चेचौल गांव के आसपास के तमाम कई गांवों की स्थितियां हैं। कुछ ऐसी ही स्थितियां अन्य ज़िलों के भी हैं जिनमें से सीतामढ़ी हुआ, सहरसा हुआ और भी तमाम कई ज़िले हैं जहां पे बारिश अच्छी नहीं हुई है या जिन गांवों में अच्छी बारिश नहीं हो पाई है वहाँ की स्थितियाँ ये हैं। जहाँ पे नहरों की सुविधाएं नहीं हैं उन इलाकों की ऐसी स्थिति है। लेकिन कुछ नहरों वाले भी इलाकों में इस बार की स्थिति बहुत बेहतर नहीं है। लेकिन हम बात करेंगे चेचौल गांव की और इसी से जानेंगे बिहार के अन्य तमाम किसानों की क्या स्थितियां होंगी जैसा यहाँ का है। तो हमारे साथ एक किसान है, पहले इनसे बात करते हैं। क्या नाम है सर?
रविंद्र कुमार सिंह।
रविंद्र जी, क्या स्थिति है सितंबर महीने में धान की फसल कितनी बड़ी होनी चाहिए, तो क्या स्थिति?
अभी तो इस कम से कम यहाँ धान का फ़सल दो फीट से ऊपर होना चाहिए था, लेकिन अभी एक फीट भी नहीं हुआ है।
हम्म।
एक ये डेढ़ महीना पहले हो गया ये अक्टूबर में, नवंबर न हो ना अथी अगस्त अगस्त में अगस्त में, अगस्त और सितंबर के बीच में ही इसको रोपनी हुआ है।
कब इसकी रोपनी कब कब करवाए थे? हाँ, अगस्त में।
जो अगस्त
सितंबर की अगस्त में?
अगस्त में हुआ है।
में, सितंबर अगस्त ला बीच स्टार्टिंग में, शुरू में ही।
सितंबर के शुरुआत में?
सिर्फ़ लास्ट अगस्त
नहीं अगस्त के लास्ट।
अगस्त के अगस्त मतलब अगस्त महीने में।
से हाँ अगस्त रोपनी शुरू इसमें हुआ है, अभी तक विकास नहीं हुआ है, खेत में पानी नहीं है।
अच्छा हाँ। तो क्या ये चेचौल गांव की कितने समय से परिस्थिति इस तरह की है?
एक
सरकारी सिंचाई की कोई व्यवस्था?
सरकारी नहर होते हुए भी फेल है, बोरिंग है सब फेल है, अपना ट्यूबवेल चल रहा है सिर्फ़, लाइन कंटिन्यू मिलता ही नहीं है, कभी है तो वोल्टेज नहीं है।
अच्छा। हाँ। हाँ। पंद्रह से सोलह घंटे बात कर रही है सरकार। क्या नाम है आपका?
हमारा कमलनयन शर्मा।
सोलह से सत्रह घंटा बात कर रही है बिहार सरकार कि हम बिजली दे रहे हैं किसानों को।
नहीं हम लोग का मुश्किल से आठ घंटा बिजली यहाँ मिलता है।
अच्छा।
रात दिन मिला के।
आठ घंटा।
हाँ और आठों घंटा में ए, कभी फ्यूज उड़ जाएगा तो कभी अथी हो जाएगा।
कभी अरे वोल्टेज सही नहीं है इसलिए बोरिंग नहीं चल पाएगा।
वोल्टेज सही नहीं है।
कितने एरिया में होता है सर पूरा इलाके में खेती है यहाँ पे?
ये
और यहाँ तो एरिया पूरा इसको
चिचौल में?
ये यहाँ तो चेचौल करीब यहाँ के एक हज़ार बीघा।
चेचौल में करीब करीब के आसपास है खेती होती है। सभी जगह हो गया एक हज़ार बीघा में खेती हुआ है कि नहीं?
कहाँ खेती हुआ है?
कितना हुआ है?
अब सामने देख रहे हैं।
यहाँ यहाँ मुश्किल से पाँचों सौ बीघा में तो नहीं हुआ है।
अच्छा।
फिफ्टी परसेंट भी ना हुआ।
बिहार पटना ज़िले में करीब करीब 93 परसेंट के यानी कि 90 प्रतिशत से ज़्यादा जो सरकारी बात दावे हैं उसमें है कि 90 प्रतिशत के आसपास धान की रोपनी हो गई है। लेकिन अभी जो हमारे किसानों से बात हो रही है, लेकिन इस चिचौल गांव में है एक हज़ार बीघे के आसपास पूरे इस गांव में खेती होती है धान की, लेकिन 500 बीघा भी इस बार खेती नहीं, यानी कि 50 परसेंट का पूरा आ, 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 है
जिस हाँ जिस गाँव में पहुँचे वहाँ
आप पचास परसेंट मान के चलिए।
हुआ है। तो 50 परसेंट का धान का पौधा चला जाए, फसल चला जाए कि नहीं?
और वो वो रोपाया है तो होगा कि नहीं होगा।
अब होगा कि ना होगा वो तो भगवान पर है निर्भर। हम लोग आशा में रोप रहे हैं।
थोड़ा सा आप नज़दीक आ जाइएगा, दिखाइए जी।
इंसान कोशिश कर रहा है आगे क्या होगा राम जाने।
हम लोग तो रात दिन लगे हुए हैं, बाकी पैदा हो हम लोग के होगा कि नहीं होगा वो का देखिए सब बैठ रहा है पट पटवन होते होते भी गर्मी से।
जी जी। हाँ हाँ अच्छा। बारिश उरिश?
बारिश तो कहाँ हुआ है?
बारिश नहीं हुआ है।
बारिश होता तो इधर फटे रहता ये खेत में है आप पार करते हैं बीरा।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
बीरा साव।
कितने बीघा में खेती किए हैं बीरा जी?
जी कहाँ खेती जी होल है दस बीघा में आधा होल है आधा बाकी है।
अपना है कि अधिया बटैया है?
जी नहीं मालिक का है हम हम मजदूरा हैं
नहीं
अच्छा, किराया पर लेके खेती के करते हैं तो कितना दिए थे इस बार दस बीघा का पैसा?
हम दिन भर रटते रहते हैं। जी जी। पैसा हम नहीं देते हैं जी हम मजदूरी करते हैं पचास रुपया दो
माने
जी।
सौ।
देखभाल करता है।
अच्छा, आप देख भाल तो आपने भी कुछ खेती किया है एक आध दो बीघा?
जी ना हम गरीब आदमी हैं हमको पूंजी पगा नहीं है पूंजी पगा नहीं है हम।
सब मा, सब मालिक के
तो मालिके के खेत से आपका भी मतलब चल जाता है।
हाँ
हाँ भोजन चलते रहता है खाते रहे हैं अपना करते रहते हैं।
तो बारिश का क्या हाल है?
बारिश नहीं इस साल जी हुआ है।
मजा किस बार देख रेख कर रहे हैं कि नहीं धान धान का बढ़िया से हुआ कि ना?
जी ना धान नहीं है बढ़िया जी एकदम एक के फीट धाने उठल है अभी। धान होना चाहिए दो फीट ढाई फीट।
जी, आपका आ, क्या है सर, कैसे कर रहे हैं?
तो सारे सारे चीज़ तो आप लोग देख ही रहे हैं।
अभी धान का मिशन चाहिए दो
देखी तो है कि
जी।
अढ़ाई फीट फूटने के बाद अढ़ाई से तीन फीट
मतलब दरार खेत में फटे हुए है।
हम्म हम्म।
धान अब ले धान फूटने जा रहा जाने जाना चाहिए
मैक्सिमम दो फीट चाहिए।
पीछे हो जाइए।
था। जो धान अभी गभाया भी नहीं है।
हम्म
धान का जैसे यो गभाएगा कि नहीं ये गभाएगा कि नहीं गभाएगा जिस
ई हो ई फुटबे नहीं करेगा।
हम्म
जिस फ़सल में हम लोग खा रहे हैं तो ऊपर वाला जानता है कि गभाए या नहीं गभाए।
हम्म।
ऐसी स्थिति सब तमाम जर माने बाज़ार में पूरे धान का यही है हैं।
दोषी कौन है? दोषी कौन है? दोषी कौन है?
अब दोषी केकरा कहल जाए हम किस
किसको दोषी मानते हैं?
हम तो आपसे कहें <laughs> कि प्रकृति की भी दोष है और सरकार तो सोलह आना दो सही है।
हम्म। भगवान के भरोसे अब खेती है। चिरौला जो चेचौल गांव है और यहाँ के किसान कह रहे हैं भगवान के भरोसे है, खेती हमने कर दिया है धान की। अब देखना होगा कि धान आ, कितना हमारे घर तक पहुँच रहा है और हमारे जो आ, जो गोदाम जो गोदाम है, जो घर में जो रखने वाला जो भंडार गृह है, उसमें ये धान कितना समृद्धि लाता है और कितना भरता है, वो देखने वाली बात होगी।
लागत।
लेकिन किसानों के पास अभी चिंताएं बढ़ी हुई हैं बारिश को लेके कि अगर बारिश वारिश हो जाए तो थोड़ी सी राहत मिल सकती है। मौसम विभाग ने हालांकि एक दावा किया है कि बारिश होने को लेकर, लेकिन देखना होगा कि बारिश की क्या स्थिति होती है और इस गांव पे मानसून या बारिश कितनी मेहरबान होती है। खेती, कृषि और पशुपालन से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों को देखते रहिए Kisan Tak. नमस्कार।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।